आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे केबल के capacitance के बारे में। रेजिस्टेंस लास्ट लेक्चर में चर्चा कर ली थी। केबल की सीरीज़ चल रही है, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे डिस्कशंस केबल के ऊपर मैंने कर रखे हैं और आने वाले समय में भी और केबल के ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करना है क्योंकि बड़ा ही इन डेप्थ है और काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट हैं केबल के और इसीलिए थोड़ा सा वाइड टॉपिक है, तो लंबी सीरीज़ हो रही है, ठीक है। साथ ही साथ आपको मैं बता दूं, सब स्टेशन के ऊपर सेपरेटली पैरेलल में स्क्रिप्ट तैयार हो गई है, तो हो सकता है कि पैरेलल में सब स्टेशन के ऊपर की सीरीज़ भी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि जल्दी से मैं उस पर काम करूं और जल्दी से लेक्चर आने शुरू हो जाए तो कमेंट सेक्शन में टाइप कर देना सब स्टेशन, मैं समझ जाऊंगा कि आपको बहुत रिक्वायरमेंट है। शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करते हैं केबल की, ठीक है, तो केबल का मैंने यहाँ पे डायग्राम बना रखा है ना। capacitance ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म है और आपको याद होगा हमने single line overhead transmission line के ऊपर जब capacitance के ऊपर बात करी थी, बड़े डिटेल में चर्चा करी थी, तो मैंने बताया था कि अगर हम ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में आपने याद हो तो दो वायर के बीच में, दो कंडक्टर के बीच में capacitance बनता था और साथ ही साथ वायर और अर्थ के बीच में भी capacitance बनता था। ये था ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में। उसी तरीके का कुछ capacitance जो है वो केबल में भी देखने को मिलता है। तो capacitance कब बनेगा, इसके ऊपर बहुत ही बेसिक सी बात है कि जब भी दो मेटल सरफेसेस, ठीक है, कोई भी दो मेटल सरफेस जो कि अलग अलग पोटेंशियल पे हो, बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है डिफरेंट पोटेंशियल और सेपरेटेड बाय ए इंसुलेटर, वो capacitance बनाता है। यानी कि दो मेटल शीट या दो मेटल सरफेसेस जो अलग पोटेंशियल पे हों और इंसुलेटर से सेपरेट हों, वो capacitance बना देगा, ठीक है। capacitance का काम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो बेसिकली capacitance जो होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड को स्टोर करने के लिए यूज होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है उसके अंदर स्टोर हो जाती है, ठीक है। So this is the basic of capacitance. आपको याद होगा मैंने जब आ, केबल के साथ साथ जब ओवर ट्रांसमिशन लाइन डिस्कस कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था केबल के अंदर जो capacitance होता है वो ट्वेंटी टू थर्टी टाइम्स ज़्यादा होता है capacitance of overhead transmission line. इसीलिए केबल के अंदर ना capacitance की स्टडी करना बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है as compare to the overhead, क्योंकि ओवरहेड में क्या है capacitance थोड़ा सा वीक होता है। इसीलिए आपको याद होगा लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में जाके हमें कुछ सिग्निफिकेंट capacitance देखने को मिलता है। उससे पहले तक हम लोग capacitance को हमेशा इग्नोर ही करते चलते हैं, ठीक है। लेकिन जब केबल की बात करते हैं तो केबल में क्या होता है ना कि शॉर्ट केबल में भी आपको capacitance का इफेक्ट देखने को मिल जाता है। क्यों? क्योंकि भाई केबल के अंदर capacitance बीस से तीस गुना हर बार है, समझ में आ रही बात है, ट्वेंटी टू थर्टी टाइम्स है। तो इसीलिए जो हालत इंडक्टेंस की थी ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में, वो हालत capacitance की होती केबल के अंदर, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो capacitance ऐसा क्यों है, क्योंकि मैंने बता रखा है capacitance जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस बिटवीन the conductor. हमें पता है ना कि अगर डायरेक्टली फॉर्मूले की बात करें तो वन बाई डी होता है डायरेक्ट प्रोपोर्शन। दो मेटल जो शीट की बात कर रहा हूँ या सरफेसेस की बात कर रहा हूँ वो कितने दूरी पर हैं, this is the कह सकते हैं कि important for forming the capacitance. तो केबल के अंदर क्या होता है कि कोर, और अगर हम केबल को बड़े ध्यान से देखें तो ये होती है मेटल शीट। आपको याद होगा मैंने जो केबल का स्ट्रक्चर बताया था, कंडक्टर, ठीक है, उसके बाद इंसुलेटर, then उसके बाद आता है यहाँ पे शीट आता है, और उसके बाद आता है आपकी बेडिंग, एंड बेडिंग के ऊपर आता है आर्मरिंग, एंड आर्मरिंग के ऊपर आता है सर्विंग, ठीक है। तो सिस बास याद आ गया आपको, सिस बास याद रखना हमेशा, सिस बास, ठीक है।
तो यहाँ पे ये जो शीट है, अब ये शीट क्या है, ये मेटल की शीट है, तो ये मेटल सरफेस है और जनरली ये मेटल शीट जो होती है वो ग्राउंडेड होती है। तो ये मेटल शीट हो गई और ये कंडक्टर हो गया, तो एक कंडक्टर मतलब एक मेटल का ये हो गया और एक हो गया कंडक्टर, ये दो conductor separated by the insulator, ये इंसुलेटर है, और एट डिफरेंट पोटेंशियल, ये जो कंडक्टर है ये तो हायर पोटेंशियल पे होगा और ये जो मेटल शीट है जो हमने ग्राउंडेड कर रखी है ये होगी लोअर पोटेंशियल पे, तो यहाँ पे capacitance बन जाएगा। समझ में आ रही बात ये? अब क्योंकि ये मेटल शीट और ये कंडक्टर बहुत ही क्लोज होते हैं, बहुत ही आ, भले ही हमने इसके अंदर एक थिक इंसुलेटर लगा रखा है पर फिर भी काफ़ी करीब है compare to the overhead transmission line. Overhead transmission line में देखो तो कंडक्टर कितने ज़्यादा दूर हैं, ठीक है। तो और केबल के अंदर में क्या है कि कंडक्टर और ये जो मेटल शीट है ये काफ़ी क्लोज हैं, तो इसीलिए क्या होता है कंडक्टिंग सरफेसेस काफ़ी क्लोज होते हैं केबल के अंदर, इसीलिए ये बीस से तीस गुना होता है इसका जो capacitance केबल का compare to the overhead transmission line. सही में आ गया? तो आइए समझ में आ गया। तो कोई अगर पूछ ले कि यार केबल में capacitance इतना ज़्यादा क्यों, इतना शोर शराबा क्यों है भाई capacitance का, तो कह देना क्योंकि capacitance जो है डिस्टेंस पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और ये लॉजिक समझा देना, ठीक है। तो अगर हम बात कर लें केबल के अंदर capacitance, तो दो तरीके से केबल के अंदर capacitance बनते हैं, ठीक है। जैसा कि ओवर ट्रांसमिशन लाइन को अगर याद हो तो दो, एक capacitance था जो कंडक्टर टू कंडक्टर के बीच में था और एक capacitance था तो कंडक्टर और अर्थ के बीच में जो बना था, अर्थ के बीच में। तो जैसे ओवर ट्रांसमिशन लाइन में थे दो तरीके के capacitance, वैसे ही केबल के अंदर भी होते हैं। तो मान के चलते हैं अगर थ्री कोर केबल की बात करें तो थ्री कोर का मतलब हो गया तीन फेज, तो आर वाई बी, तो तीनों फेज कंडक्टर हैं, तो तीनों फेज हैं एक सौ बीस एक सौ बीस एक सौ बीस डिग्री पर डिफरेंशिएट होंगे। तो इनके बीच में जो capacitance बन जाएगा वो कहलाएगा कोर टू कोर capacitance, यानी कि कंडक्टर टू कंडक्टर के बीच में जो capacitance है। ये केवल थ्री कोर केबल में ही संभव है, सिंगल कोर केबल में पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें कोर टू अर्थ capacitance, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और डोमिनेटिंग होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो, मैंने अभी पीछे बताया था ना, इंसुलेटर के ऊपर नेक्स्ट लेयर जो होती है वो होती है मेटल शीट की, जो कि जनरली ग्राउंडेड होती है। तो ग्राउंड और कंडक्टर के बीच में ये जो capacitance बनेगा, this is what we called core to earth capacitance, ठीक है। ये होता है दूसरा, तो ये थोड़ा सा वीक होता है compare to the core to core. तो ये हो गया आपका सेकंड capacitance. तो ये दो तरीके के capacitance होते हैं। अगर सिंगल कोर केबल की बात करेंगे तो केवल ये मिलेगा, और थ्री कोर केबल की बात करोगे तो ये दोनों मौजूद रहेंगे थ्री कोर के अंदर, सही है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं capacitance सिंगल कोर केबल। अगर सिंगल कोर केबल की बात कर लें तो ये तुम्हारा कंडक्टर हो गया, इस कंडक्टर का कोर, कंडक्टर की कोर का डायमीटर अगर डी है और पूरे केबल का डायमीटर कैपिटल डी है, तो ऐसे केस में हम लोगों ने ऑलरेडी फॉर्मूला पढ़ रखा है, ठीक है, कोएक्सियल केबल में भी देखा था, C equal to two pi epsilon divide by L N D by D. Simply हो गया यहाँ पे D is the diameter of the cable and D small d is the diameter of the core, ठीक है। इसको समझ में आ गई बात है। कुछ बुक्स के अंदर ना ये formula L N R two by R R by R दे रखा होगा, इसमें आर क्या होगा, रेडियस ऑफ the cable हो गया and R is the radius of the conductor, तो सेम ही है, ठीक है, क्योंकि अगर डायमीटर को रेडियस में कन्वर्ट करोगे divide by two divide by two cancel out हो जाएगा, ये दो ये दो कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो बात वही पड़ेगी, ठीक है। तो two pi epsilon divide by L N D by D. ना एप्सिलॉन क्या होता है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी। जैसे मान के चलते हैं हम इंसुलेटर जो यूज ले रहे हैं, ये वाला जो इंसुलेटर है इसकी अगर परमिटिविटी एप्सिलॉन है, ठीक है, पर्टिकुलर होगा, माइका हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो इसकी अगर एब्सोल्यूट परमिटिविटी एप्सिलॉन है तो एप्सिलॉन हम जानते हैं जो होता है इक्वल टू कितना होता है, epsilon into epsilon naught. Epsilon epsilon naught क्या होता है, एयर की परमिटिविटी, ठीक है। और एप्सिलॉन आर क्या है, रिलेटिव परमिटिविटी, यानी कि एयर के रेस्पेक्ट में उस इंसुलेटर की परमिटिविटी कैसी है। इसके लिए मेटल में लेक्चर जाके देख सकते हो, वहाँ पे मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो मेटल शीट और कंडक्टर के बीच में इस तरीके capacitance फॉर्म होता है, ठीक है। ये होगा सिंगल कोर capacitance. ना अगर हम लोग बात करते हैं थ्री कोर केबल की, तो थ्री कोर केबल के अंदर क्या है भाई, मेटल शीट भी मौजूद है। तो एक तो इंसुलेटर, एक तो कंडक्टर और मेटल शीट के बीच में, जैसे ही पीछे बताया, और आपस में। तो यहाँ पे देख सकते हो जो ग्रीन कलर की मैंने डॉटेड लाइन दिखाई है, these are what we call electric field lines, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड का डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया। तो देखो कंडक्टर टू कंडक्टर के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डिस्ट्रीब्यूशन है और स्टोरेज है, साथ ही साथ मेटल शीट के प्रति भी है। तो यानी कि इस तरीके से, तो अब अगर इन दोनों को हम लोग इंक्लूड करेंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है किस किस के बीच में, कंडक्टर और ग्राउंड के बीच में एक तो पोटेंशियल डिफरेंस है, और एक है कंडक्टर टू कंडक्टर में। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग आर वाई बी की बात करें तो there is a one twenty degree phase difference, तो पोटेंशियल डिफरेंस हर बार एग्जिस्ट कर रहा है। तो इसीलिए क्या होगा कि electric field lines higher potential से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करते हुए इस तरीके से स्टोर हो जाएंगी, सही। अब capacitance तो किसके बीच में फॉर्म होगा, तो जो कंडक्टर है कंडक्टर के बीच का capacitance है, यानी कि ये वाला, ये वाला, ये वाला, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे सी सी से, कंडक्टर टू कंडक्टर। और अर्थ के बीच में और कंडक्टर के बीच में है कंडक्टर टू अर्थ, इस ग्राउंड, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे सी ई से, ठीक है। तो मेटल शीट के और कंडक्टर के बीच में जो capacitance बनेगा उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे सी ई से। हो सकता है किसी बुक में इसे कुछ और नाम से दे रखा हो, तो पर्पस समझते चलो, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अगर हम लोग बात करें दोनों को, अगर हम इक्विवेलेंट मॉडल बनाएं कि capacitance जो यहाँ पे हमने देखा कि बन रहा है मेटल शीट और कंडक्टर टू कंडक्टर के बीच में, तो अगर हम उसका इक्विवेलेंट मॉडल बनाएं तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिलती, बहुत इंपॉर्टेंट, कि जो कंडक्टर टू कंडक्टर के capacitance हैं वो तो डेल्टा में देखो कनेक्टेड है, ठीक है, समझ में आ रही है। देखो ये डायग्राम देख लो, तो अब भाई एक capacitance यहाँ बनेगा, एक capacitance यहाँ बनेगा, एक capacitance यहाँ बनेगा, तो ये देखो क्या हो गया, ये डेल्टा में कनेक्टेड है। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे बताई है कि जो कंडक्टर टू कंडक्टर capacitance है वो कैसे कनेक्टेड है, डेल्टा में कनेक्टेड है, ठीक है, डेल्टा बन रहा है, डेल्टा फॉर्मेशन, स्टार डेल्टा होता है ना कॉम्बिनेशन। और जो कंडक्टर टू अर्थ capacitance है वो स्टार में कनेक्टेड है, देखो कैसे, एक capacitance ये बन गया, एक capacitance ये बन गया, एक capacitance ये बन गया, ठीक है, समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो it will act as a star. अच्छा एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग समझ में आती है कि सर आपने स्टार कह रहे हो तो स्टार कैसे, तो देखो ये वाला पॉइंट क्या है, ग्राउंड पे है, ठीक है, और इसका एक सिरा जो है आर से। बहुत ध्यान से समझना, ये लोग रट लेते हैं लेकिन मीनिंग नहीं पता होता। समझ लो इसको मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टार बना रहा है, डेल्टा भी तो कह सकते थे, समझो इसको। डेल्टा के अंदर क्या होता है कि डेल्टा अगर हम बात करें R Y B, R Y B, तो इस capacitance का एक सिरा दूसरे फेज पे है और दूसरा सिरा आर पे है, ऐसे यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे, तो ये तो डेल्टा हो गया। स्टार मैं क्यों कह रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। एक सिरा आर पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में, ध्यान समझना, एक सिरा वाई पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में, एक सिरा बी पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में, ठीक है। अब अगर मैं इसको ध्यान से देखूं, स्टार कनेक्शन क्या होता है, ऐसे ही तो होता है, एक सिरा आर पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में, एक सिरा वाई पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में, एक सिरा बी पे, दूसरा सिरा ग्राउंड में है। तो यह स्टार कनेक्शन होता है ना, ऐसी तो होता है स्टार कॉम्बिनेशन, जिसमें एक जो टर्मिनल होता है वो तो एक ब्रांच जो होती है वो मेन फेज से जुड़ी होती है और उनका जो सेकंड एंड होता है वो आपस में क्लब होता है और ग्राउंड से जुड़ा होता है, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये जो ग्राउंड से जुड़ा हुआ है ये वाला पोर्शन वो ये है, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो हम इसको इस तरीके से कनेक्शन को बना सकते हैं और इसको मान सकते हैं this is the grounded. जैसे कि मेटल शीट ग्राउंडेड है तो हमने कह दिया ये भी ग्राउंडेड हो गया। सो, इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जो capacitance टू अर्थ, जो कंडक्टर टू अर्थ जो capacitance बन रहा है वो क्या है, स्टार में है। बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन, कहीं रेयरली दे रखी है बात कि आखिर हमने स्टार में क्यों ले लिया हमने, ठीक है भाई। ये जो है ये स्टार में कैसे मान सकते हैं, अगर कोई capacitance यहाँ बन रहा है इसको स्टार में क्यों मान सकते हैं। स्टार की कंडीशन होती है कि उनका एक सिरा तीनों का वो कॉमन होगा, ठीक है, कॉमन होगा। तो देखो एक सिरा ये भी मेटल शीट से, ये भी मेटल शीट से, ये भी मेटल शीट में, तो क्या this is the common सिर, ये वो कॉमन सिरा है, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो that is why we called it star connection, समझ में आया। तो ये स्टार कनेक्शन हो गया। अच्छा अब देखो इसको जरा सॉल्व करते हैं। तो अगर मैं इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखूँ तो इसको दो पार्ट में तोड़ सकता हूँ। एक है पार्ट जिसमें हमें स्टार मिल रहा है सी का, और जो सी सी है वो डेल्टा में कनेक्टेड है। तो अगर हमें इक्विवेलेंट निकालना है कि आखिर पर फेज, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर फेज capacitance कितना बना, ठीक है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर कुछ अर्थ का पोर्शन है और कुछ जो है वो कंडक्टर टू कंडक्टर capacitance बना। तो अगर हम इनका इक्विवेलेंट निकालें तो कितना निकल के आया, तो अगर इक्विवेलेंट निकालना है तो इनको ऐड करना पड़ेगा। अब भैया एक स्टार एक डेल्टा है तो क्या करें, एक को कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, डेल्टा को स्टार कन्वर्जन कर देते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग कन्वर्जन की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बड़े ध्यान से समझो इस बात को। आ, अगर आपको याद होगा, सिंपली अगर मैं कहूँ, अगर हमारे पास इस तरीके का कोई ट्राइंगल है जिसके अंदर रेजिस्टेंस है, ठीक है, डेल्टा कनेक्टेड रेजिस्टेंस है आर आर आर, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो अगर मैं इसे स्टार में कनेक्ट करूंगा, स्टार में, तो याद रखना स्टार में अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगी R by three, R by three, R by three, clear हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया रेजिस्टेंस का कन्वर्जन। लेकिन आपको पता है कि रेजिस्टेंस, ऐसी रेजिस्टेंस क्यों, रेजिस्टेंस के सारे रूल capacitance में जस्ट उल्टे अप्लाई होते हैं। जस्ट बेसिक इलेक्ट्रिकल में आप लोग ये चीज़ें पढ़े होंगे, क्योंकि सीरीज में अगर रेजिस्टेंस जोड़ेंगे तो आर प्लस are होता है और capacitance अगर सीरीज में जोड़ोगे तो one by C plus one by C करके जोड़ना पड़ता है। ये सब बेसिक है, तो यहाँ पे ध्यान रखो। अब क्या करेंगे, अगर इसी तरीके से अगर हम डेल्टा कन्वर्जन करेंगे स्टार में, तो अगर रेजिस्टेंस का करते तो ये हो जाता आर बाई थ्री, लेकिन capacitance का कर रहे हो तो क्योंकि रूल उल्टे होते हैं capacitance में, तो capacitance जब हम इनका कन्वर्जन करेंगे स्टार में तो कितना हो जाएगा, थ्री टाइम्स सी हो जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पे, बेसिक इलेक्ट्रिकल आप जाके इसके लिए कंसर्न कर सकते हो। तो ये हो गया थ्री सी, सी सी की जगह क्या आ जाएगा थ्री सी सी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तो थ्री सी सी फॉर्म हो गया, ठीक है। अब देखो, अब एक ये स्टार बन गया और ये स्टार है, ठीक है। तो अब यानी कि हमने इसको इक्विवेलेंट को किस में कन्वर्ट कर दिया, स्टार स्टार। तो अब इनको एडअप कर लेंगे। तो एडअप जो होगा आपको पता है capacitance जो होता है हमेशा वो शंट में, पैरेलल कनेक्शन में क्या होता है, एडअप हो जाता है C one plus C two, और वहीं पे सीरीज कनेक्शन में क्या होता है, one by C one plus one by C two होता है, capacitance के जस्ट उल्टा। तो हमने यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पे अगर इक्विवेलेंट निकालोगे तो इस पर्टिकुलर का अगर इक्विवेलेंट निकाल लो कितना निकल के आएगा, यहाँ पे मैं निकाला हुआ है three C C plus C, कितना निकल के आया C N equal to C plus three C C. Just simply हमने क्योंकि पैरेलल में है तो हम इन्हें क्या करेंगे, एडअप कर देंगे और कितना निकल के आएगा, three C plus three C C. तो यानी कि अगर मैं बात करता हूँ तो हमने देखा कि केबल के अंदर दो तरीके के capacitance बन रहे थे, एक कोर टू कोर बन रहा था, दूसरा कोर टू अर्थ बन रहा था मेटल शीट के थ्रू। तो ये जो था ये होता है आपका C E and this is your C C. तो अगर हम आपसे कोई पूछे कि केबल में इक्विवेलेंट capacitance कितना बन रहा है पर फेज, एक फेज की बात कर रहे हैं, यानी कि आर फेज की अगर केबल पकड़ लो आर फेज को, तो उसके अंदर टोटल capacitance कितना बन रहा होगा, तो बन रहा होगा सी एन, ठीक है। C N is the total capacitance per phase value जो कि रेट आर फेज के साथ बन रही है। तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी C E plus three C C, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, समझ में आ रही है। यानी कि अगर पर फेज capacitance की बात करें तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ निकल के आती कि अर्थ का जो capacitance अर्थ के साथ बन रहा है वो तो एक ही बार यूज होगा, एक एक पार्ट है उसका, और तीन पार्ट जो है वो सीसी के हैं, यानी कि कोर टू कोर। तो यहाँ से भी देख लो कोर टू कोर capacitance जो होता है वो उसका थ्री टाइम्स हम लोग एक पर्टिकुलर फेज के लिए लेते हैं as per the mathematical model जो हमने अभी निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ये डेरिवेशन हो जाता है, अगर पेपर में आए तो इस तरीके से इसको ड्राइव कर सकते हो। नाउ यहाँ पे फाइनली हम लोग चार्जिंग करंट निकाल लें, क्योंकि हमें सबको पता है यार अगर कहीं पे capacitance है तो चार्जिंग करंट होगी, यानी कि वो करंट जो capacitance की वजह से फ्लो करेगी, तो उसको मान के चलते हैं आईसी ले लेते हैं। तो यहाँ पे सिंगल कोर अगर केबल की निकालें तो मान के चलते हैं this one is your single core नहीं, थ्री कोर की निकाल लो, चाहे थ्री कोर की निकालो चाहे सिंगल कोर की निकालो, अभी मैं दोनों को आखिर में क्लब कर दूंगा। तो अगर सिंगल कोर की निकाल रहे हो तो उसका डेरिवेशन समझ लो। तो मान के चलते हैं ये मेटल शीट है हमारे पास, ठीक है, और यहाँ पे कोर से कंडक्टर आएगा, वो सॉरी करंट आएगी, चार्जिंग करंट, और इस तरीके से capacitance के थ्रू फ्लो करेगी, ठीक है, चार्जिंग करंट हो गई आईसी। अब ये जो आईसी होगी हमारी, इसकी अगर वैल्यू निकालें तो I C equal to V divide by X C, यानी capacitance रिएक्टेंस फर पर फेज, ठीक है। तो एक्सी अगर ये निकाल लोगे तुम यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे देख सकते हो V phase divide by X phase, समझ में आ रहा है। अब एक्स फेज की वैल्यू कितनी होती है, एक्स इक्वल टू कितना होता है, ओमेगा एल होता है अगर इंडक्टिव होता है, और capacitance कितना होता है, वन अपॉन ओमेगा सी होता है। तो omega C one one upon omega C इसको रखोगे तो V phase divide by one upon omega C, ये ऊपर चला जाएगा तो ओमेगा सी फेज आ गया। तो यहाँ से आई सी की वैल्यू, अब ओमेगा को खोल लो, ओमेगा कितना होता है टू पाई एफ, इसको खोल लेंगे तो I C equal to two pi F C phase V phase, समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो चार्जिंग करंट की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, two pi F C phase V phase. अब देखो अगर सिंगल कोर केबल है तो उसके अंदर जो we face होगा वो equal to V, sorry V phase कह रहा हूँ, we face तो सिंपल होगा, उसके अंदर जो सी फेज होगा, सी फेज, तो सी फेज यानी कि जो पर फेज वैल्यू होगी वो कितनी होगी, एक ही बन रहा होगा तो सी ई के बराबर हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर अगर सिंगल कोर केबल है तो वहाँ पे केवल अर्थ capacitance ही पिक्चर के अंदर रहता है, यानी मेटल शीट और कंडक्टर के बीच में बनने वाला। लेकिन अगर मान के चलते हैं थ्री कोर केबल है, थ्री कोर, तो वहाँ पे इस सी फेज की जगह क्या आ जाएगा, सी एन आ जाएगा। देखो यहाँ पे सी एन लिख दिया। तो this is the total per phase, total phase capacitance, ठीक है, टोटल फेज capacitance जो उसके अंदर होगा सी एन होगा, C N equal to C plus three C C.
तो यानी कि यहाँ पे जो चार्जिंग करंट फ्लो करेगी in case of three core cable, three core cable की अगर हम बात कर लेते हैं तो two pi F into C N. अब यहाँ पे सी एन ले लिया हमने, total capacitance C E plus three C C into V phase, ठीक है, बाकी सब फॉर्मूला सेम रहेगा। तो I hope आपको पसंद आया होगा, तो लेक्चर पसंद आया होगा। इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो प्राइम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाने हैं इन डेप्थ सॉल्यूशन के साथ कि दस लगाओ और पचास लग जाएँ, तो ये सारी चीज़ें मैंने इस लेक्चर के अंदर इस पर्टिकुलर मेंबर्स वाले जो ग्रुप है हमारा उसके अंदर शेयर की हुई हैं, जाके देखो। काफ़ी सारे मैंने प्रीवियस ईयर के वीडियो डाले हुए हैं, आप उसको चेक करें। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, और अगर आपको लेक्चर पसंद आए तो लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक शेयर करो, इतना तो कर ही सकते हो। Thank you.